से पसमांदा मुस्लिम समाज भाजपा से नहीं जुड़ा है।
कहाँ जुड़ा है? आप देखिए, जो ये भारतीय जनता पार्टी के मुसलमान हैं, ये सरकारी मुसलमान हैं, ये सरकार के इशारे पे काम कर रहे हैं, ये सरकार में पड़े हैं, ये कुछ ना कुछ पाना चाहते हैं, इसलिए पसमांदा का प्रोग्राम करके नेता को लुभाना चाहते हैं, उनको गुमराह करना चाहते हैं कि, कि पसमांदा मुस्लिम समाज हमारे पीछे। तो वो पिछली बात की तरह एक जुमलेबाजी साबित होगी, इससे मुसलमान फंसने वाला नहीं है। मुसलमान चाहता है कि ज़मीनी स्तर पर पहले मुझे कुछ करके दिखाओ, मुझे कुछ करके दो, तब मैं तुमसे जुड़ूंगा। और ऐसे वादों से मुसलमान जुड़ने वाला नहीं है। ये जो उनके नेता हैं, इनको चाहना ये सब, ये जो है भारतीय जनता पार्टी में जिंदा लाश की तरह नेता हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है। इनके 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 बूते पे अगर पसमांदा जुड़ जाएगा तो ये गलतफहमी है।
उत्तर प्रदेश में पसमांदा मुस्लिम समाज के लिए भारतीय जनता पार्टी अलग अलग सम्मेलन कर रही है और ऐसे में लखनऊ में भी इस तरीके का सम्मेलन किया जा रहा है। यही नहीं, बीजेपी अब पसमांदा मुस्लिम समाज की लगातार बात कर रही है, लेकिन क्या वाकई पसमांदा मुस्लिम समाज को बीजेपी हित सोचती है या किस तरीके का मुस्लिम समाज है? हम सारी बातों से बातचीत करेंगे। हमारे साथ पसमांदा मुस्लिम समाज के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अनीस मंसूरी जी, वो मौजूद हैं। ये बताइए कि जो बात हो रही है पसमांदा समाज की लगातार, अब आज बीजेपी भी उसको लेकर एक प्रोग्राम कर रही है, सम्मेलन कर रही है, कई लोगों को बुलाया है, तो क्या वाकई आपको लगता है या आप लोग क्योंकि उस समाज से जुड़े हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, जिस तरीके से देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने अपने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पसमांदा मुसलमानों के फलाह बहबूदी के लिए फिक्रमंद हुए, इससे पसमांदा मुस्लिम समाज के लोगों में एक ऊर्जा का संचार तो हुआ कि आज़ादी से अब तक चाहे कांग्रेस पार्टी रही हो, तमाम दीगर पार्टी रही हो, किसी ने पसमांदा मुस्लिम समाज का नाम नहीं लिया, ना उनके लिए कोई फिक्र करने का काम किया। लेकिन आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने पसमांदा मुस्लिम समाज का नाम लिया, इससे हमारे लोगों के अंदर ऊर्जा का संचार तो हुआ। लेकिन आदरणीय प्रधानमंत्री जी को ये कह करके कि हम पसमांदा मुस्लिम समाज के लिए इसने यात्रा चलाएंगे, हम उनके लिए काम करें, उनके बीच में जाएं, इससे काम नहीं चलने वाला। इस पसमांदा मुस्लिम समाज काम चाहता है, वो किसी की बातों में नहीं आना चाहता है, वादों पे नहीं विश्वास करता है। वो वो काम चाहता है कि मुझे काम चाहिए। तो मैं, मैंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त किया कि सच में आप अगर पसमांदा मुस्लिम समाज के हित की बात करना चाहते हैं तो इस देश के अंदर मुसलमानों कुल आबादी के पचासी प्रतिशत पिछड़े यानी पसमांदा मुसलमान हैं। आप इनके लिए अगर सीरियस हैं तो सच में कार्य योजना बना करके और इनको लाभ पहुंचाने का काम करें। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और तो जैसा कि उन्होंने तमाम कार्यक्रम शुरू कर दिए। जो भारतीय जनता पार्टी में मुसलमान थे, कुछ चंद मुसलमानों को लगा करके कि हाँ हम इसमें पसमांदा मुस्लिम समाज जुड़ जाएगा, तो ये उनकी गलतफहमी है।
आपके हिसाब से पसमांदा मुस्लिम समाज भाजपा से नहीं जुड़ा है?
कहाँ जुड़ा है? आप देखिए, जो ये भारतीय जनता पार्टी के मुसलमान हैं, ये सरकारी मुसलमान हैं, ये सरकार के इशारे पे काम कर रहे हैं, ये सरकार में पड़े हैं, ये कुछ ना कुछ पाना चाहते हैं, इसलिए पसमांदा का प्रोग्राम करके नेता को लुभाना चाहते हैं, उनको गुमराह करना चाहते हैं कि, कि पसमांदा मुस्लिम समाज हमारे पीछे। आपने देखा अभी पिछले दो दिन का प्रोग्राम हुआ, कहीं पर भी पूरे हाल के अंदर उर्दू एकेडमी से, मदरसा बोर्ड से, अल्पसंख्यक आयोग से, दोनों वक्त बोर्डों से जो मुस्लिम समाज से जुड़े तमाम विभाग थे, उनसे तमाम लोगों को बुलाया गया। मदरसा बोर्ड पे कोड़ा चलाया गया कि सौ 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 लोग सब लोग लेकर के आदमी आए। तो उसमें जितने भी ले आए, पसमांदा कोई नहीं था, सब या तो उनके कर्मचारी थे या तो मदरसा बोर्ड के कुछ स्टूडेंट लाए गए थे, वो भी दबाव में। पसमांदा मुस्लिम समाज के एक भी शख्स नहीं था। आज भी प्रोग्राम हो रहा है, जाकर देख लीजिए, पता कर लीजिए, एक भी पसमांदा मुस्लिम समाज का नहीं है। इन्होंने पूरे प्रदेश में हमारे संगठन के लोगों को फ़ोन किया, लेकिन कोई भी नहीं आया उनके, चूँकि पसमांदा उनको नेता नहीं मानता। लेकिन अब वो चाहते हैं कि प्रोग्राम करके भारतीय जनता पार्टी को लुभा करके अपनी ताकत दिखा करके हम सरकार में कुछ हासिल कर लें, ये मकसद तो उनका हो सकता है। लेकिन पसमांदा समाज इतने आसानी से इन लोगों के चक्कर जुड़ने वाला नहीं।
लेकिन
इनकी समाज में कोई हैसियत नहीं है इन मुस्लिम नेताओं की जो भारतीय जनता पार्टी में बैठे हैं, समाज में इनकी कोई हैसियत नहीं। अगर ये समाज में चले जाएं, भारतीय जनता पार्टी का अगर नेता चला जाए तो समाज के लोग तो कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन अगर ये मुस्लिम नेता चले गए तो इन पर जूता चप्पल और लोग पत्थर बरसाना शुरू कर देंगे। ये हालात है इनके।
नहीं, पसमांदा समाज की बात करते हैं, कहते हैं कि हम भागीदारी भी दे रहे हैं उनको, हम निकाय चुनाव में भी उनको आगे कर रहे हैं, ऐसे में उनको बेनिफिशरीज भी बनाए हैं, यानी कि वो सुविधाओं का लाभ भी ले रहे हैं। तो ऐसे में मुस्लिम समाज निकल कर बाहर आ रहा है, ट्रिपल तलाक की भी बात करते हैं।
देखिए, ये कहना कि हम पसमांदा मुस्लिम समाज को भागीदारी देंगे तो ये इस पर मैं विश्वास नहीं करता। आप केंद्र में हो, आप राज्य सरकार में हो, पूरे भारत में आपके पास ताकत है, आप पसमांदा मुसलमानों को दे सकते हैं। दो साल चुनाव है, दो साल चुनाव के पहले आप पसमांदा मुसलमानों को कुछ दे देंगे तो पसमांदा मुस्लिम समाज आप पे विश्वास करने लगेगा। बिना कुछ दिए, बिना उनके लिए कुछ करे, Pasmanda Muslim समाज इस बहकावे में आने वाला नहीं है। अगर प्रधानमंत्री जी सच में सीरियस हैं तो चुनाव से पहले छोटी छोटी मांग, जैसे कर्पूरी ठाकुर फार्मूला बिहार में लागू है, बहुत छोटी सी बात है, इसको पूरा कर दें। ऐसे दो चार मांगे हैं, इनको पूरा कर देंगे तो निश्चित तौर से Pasmanda Muslim समाज का भारतीय जनता पार्टी में विश्वास जमना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर कुछ नहीं करते हैं, केवल वादे करते हैं, तो वो पिछली बात की तरह एक जुमलेबाजी साबित होगी। इससे मुसलमान फंसने वाला नहीं है। मुसलमान चाहता है कि ज़मीनी स्तर पर पहले मुझे कुछ करके दिखाओ, मुझे कुछ करके दो, तब मैं तुमसे जुड़ूंगा। और ऐसे वादों से मुसलमान जुड़ने वाला नहीं है। ये जो उनके नेता हैं, इनको चाहे इतना ये सब, ये जो है भारतीय जनता पार्टी में जिंदा लाश की तरह नेता हैं।
इनकी कोई हैसियत नहीं है, इनके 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 बूते पे अगर पसमांदा जुड़ जाएगा तो ये गलतफहमी है। हम लोग पसमांदा समाज में काम करते हैं। आप जान रहे हैं पंद्रह सालों से हम लोग पूरे देश और प्रदेश में कोना कोना छान मारे, पसमांदा मुस्लिम समाज की सारी बात को समझा। अगर आप पसमांदा समाज के लिए आपने आयोग बनाया, के जी बालाकृष्णन आयोग बनाया, अच्छी बात है, मैंने उसका इस्तकबाल भी किया, स्वागत भी किया, लेकिन आयोग में आपने के जी बालाकृष्णन आयोग में आपने एक सुषमा यादव को रख दिया और आपने रविंदर जैन साहब को रख दिया, जिसके पसमांदा मुस्लिम समाज के बारे में ना उन्हें कोई नॉलेज है, ना उस समाज से उनका कोई लेना देना नहीं है। दर्द हमारा है, हमारे लोग उनको बेहतर तरीके से बता सकते हैं और पसमांदा समाज में ले जा करके उन लोगों से मिलवा सकते हैं, उनके हालात से वाकिफ़ करा सकते हैं। आपने उनको नहीं रखा, इसलिए सरकार से हमारी मांग है कि बालाकृष्णन आयोग में कम से कम फिफ्टी परसेंट पसमांदा मुसलमानों को जगह दिया जाए। और जो भारतीय जनता पार्टी में आज के कार्यक्रम कर रहे हैं कुंवर बासित अली, अपर कास्ट के हैं, इन्हीं अपर कास्ट के मुसलमानों ने जो जो बैठे थे कांग्रेस में, उन लोगों ने आज़ादी सब तक हमारा शोषण किया। फिर भारतीय जनता पार्टी में कुंवर बासित अली आ गए और वो पसमांदा समाज का प्रोग्राम कर रहे हैं। अरे वो वो कब से हितैषी हो गए? आपने बहत्तर सालों से पसमांदा मुस्लिम समाज के लीडरशिप को बनने नहीं दिया, आप उनका हक खाते रहे, उनको पीछे कर दिया। और आज पसमांदा समाज के लिए घड़ियालू आंसू बहा करके और चंद मंत्रियों को ला करके और वहाँ प्रोग्राम करके ये सोचते हैं कि पसमांदा आपके पीछे आ जाएगा। वो समझते हैं कि मेरे पीछे कोई आने वाला नहीं है, चंद मंत्रियों को ला करके अपना शोबाजी दिखा करके शायद ये मंत्री की सिफारिश कर दे और मुझे चूरन चटनी मिल जाए, इसके लिए वो सारे नेता परेशान हो रहे हैं।
तो साफ तौर से जो कहना है अनीस मंसूरी जी का कि जिस तरीके से पसमंदा समाज को ठगा जा रहा है और भाजपा में पसमंदा समाज के जो सम्मेलन है उसमें आने वाली भीड़ मात्र एक ऐसी भीड़ है जो अपने किसी लालच की वजह से आ रही है या उनको डरा के प्रेशर बना के लाया जा रहा है। वो एक्चुअल पसमंदा समाज के लोग नहीं हैं जिनको ठगा गया है। मांग वही है कि पसमंदा समाज के लोगों के लिए जब तक बीजेपी कुछ करके नहीं दिखाती है तब तक पसमंदा समाज बीजेपी के साथ नहीं खड़ा होगा। लखनऊ से कैमरा पर्सन गौरव के साथ आशीष श्रीवास्तव, UP Tak.